हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी ठेले वाली रगड़ा चाट,मटर चाट। नो फैट में ये तैयार हो जाता है और बहुत हेल्दी टेस्टी चाट होता है और बिल्कुल ठेला स्टाइल इसे बना के तैयार करेंगे और बहुत इजी है इसे बनाना। आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप यूट्यूब पे देख रहे हो तो सब्सक्राइब करें, फेसबुक पे देख रहे हो तो फॉलो करें, प्लीज़ हमें सपोर्ट करें। तो आइए इसे बनाना शेयर करते हैं। बिल्कुल आसान तरीके से इसे बनाना शेयर करेंगे और बहुत टेस्टी बन के तैयार होगा। मटर चाट बनाने के लिए हमने मटर ले लिया है, तो डेढ़ दो सौ ग्राम की मात्रा में है। हल्का सा हरा वाला मटर भी इसमें मिक्स है और पीला वाला भी है। टेस्ट दोनों का एक ही होता है। तो हम इसे तीन चार घंटे भिगो दिए थे, धो के अच्छी तरह से ले लिए हैं। कुकर के अंदर डालते हैं और इसमें एक गिलास पानी डालते हैं। दो आलू भी हम इसके साथ ही उबाल लेंगे, जो छिलके धो के डाल देते हैं। स्वाद के हिसाब से हम नमक डालते हैं और थोड़ा सा हल्दी डालते हैं, हाफ टी स्पून से कम। अब इसे हम मीडियम फ्लेम से तीन या चार सीटी लगा लेंगे और ये बिल्कुल तैयार मिलेगा हमें तीन या चार सीटी में। देखिए इस तरह का तैयार हो गया है, आलू अच्छा उबल गया है, मटर हमारा बहुत ही अच्छी तरह से पक के तैयार हो गया। देखिए इस तरह से। तो अब इसे आगे का प्रोसेस करते हैं। तो इसके लिए पहले एक बार इसे हम मिक्स करके एक तरफ रख देते हैं और इसके लिए एक स्पेशल मसाला तैयार करते हैं। तो कढ़ाई गैस पे चढ़ाते हैं और अभी हम फ्लेम नहीं जलाए हैं। सबसे पहले इसमें हम धनिया डालेंगे, साबुत धनिया। उसके बाद लो फ्लेम पे हम धनिया को हाफ मिनट तक पहले अकेले ही भून लेंगे। उसके बाद इसके अंदर हम दो चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा को भी इसके साथ भून के तैयार कर लेंगे। तो इस मसाले को तैयार करने में, भूनने में एक मिनट का टाइम लगेगा। फ्लेम को आप मीडियम या लो रखिए तो ज़्यादा अच्छी तरह से ये भून के तैयार होता है, अच्छा रोस्ट होता है। तो इसे लगातार चलाते हुए हमें भूनना है ताकि ये एक तरफ से जल नहीं जाए, इसलिए लगातार चलाएंगे। तो ये बहुत जल्दी बढ़िया सा तैयार हो जाता है। देखिए इस तरह से इससे हल्का हल्का सा धुआं भी आ रहा है और ये अच्छा सा ब्राउन सा हो जाएगा। तो ये रहा हमारा मसाला बिल्कुल तैयार हो गया। इसे ठंडा करके पीस लेंगे। पीसने के बाद कढ़ाई वापस चढ़ाएंगे। कढ़ाई का फ्लेम हमने नहीं जलाया है। तीन चम्मच हम वो वाली मसाला डाल रहे हैं जो हमने पीसा था, और स्वाद के हिसाब से इसमें मिर्ची पाउडर डालेंगे जितना हमें तीखा खाना हो। उसके बाद हम उसमें मटर डाल देंगे जो उबला हुआ हमारा मटर था। फ्लेम को हम मीडियम कर रखे हैं। मीडियम फ्लेम पे इसे हल्का हल्का सा चलाते हुए और एक उबाल तक पकाएँगे। इसमें हम खट्टा बनाने के लिए नींबू का रस डाल रहे हैं। आप इमली का पल्प भी डाल सकते हैं, इमली भिगो के और उसे भी इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद हम इसके अंदर चिली फ्लेक्स डाल रहे हैं, दो से तीन पिंच के करीब। मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं आप अपने स्वाद के हिसाब से। और उसके बाद जो आलू हमने दो उबाला था उसे मैश करके डाल देते हैं। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और दोनों को एक दो उबाल तक मिक्स करते हुए पका लेंगे। तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा और एक सार हो जाएगा। हमारा मटर का चाट बनाने के लिए ये एक गाढ़ा सा तैयार हो जाएगा। तो देखिए बिल्कुल मिक्स हो गया है। अब हल्का सा इसमें हम उबाल आने देते हैं और एक मिनट के लिए उबाल आने के बाद भी इसे हम पकाएँगे ताकि ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, मसाला इसका इसके अंदर अच्छी तरह से सेट हो जाए। अब थोड़ा सा हम इसमें नमक और डालेंगे क्योंकि आलू में हमने नमक नहीं डाला था, तो आलू में, आलू का नमक हम इसमें डाल रहे हैं, मटर का नमक हम पहले कुकर में डाल चुके थे। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और ये देखिए हल्का हल्का सा अब इसमें उबाल सा आने लगा है, देखिए, और ये पकने लगा है, एक सार होने लगा है। तो हमें इस तरह से दो मिनट के लिए पकाना है और ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। तो इस तरह से हमें तैयार करना है और ये हमारा मटर का चाट बिल्कुल बनके तैयार है। इसे आप कटोरे में निकाल के और फिर इस तरह से छोटे-छोटे प्लेट में सर्व करिए। उसमें मटर डालते हैं, प्याज डालते हैं और इसके अंदर आप अपने स्वाद के हिसाब से भी कुछ ऐड कर सकते हैं। तो हम इसमें थोड़ा सा अदरक का पीस डाले हैं, टमाटर डालते हैं, हरी मिर्च डालते हैं और इमली का चटनी डालते हैं, मीठा चटनी डाल रहे हैं और थोड़ा सा दही को मैश करके इसमें दही डालेंगे। ऊपर से जो हमने मसाला तैयार किया था, कढ़ाई में भून के जो तैयार किया था, वो हम थोड़ा सा रख लिए थे। उसके ऊपर से मसाले को भी डालेंगे, थोड़ा सा नमकीन डालेंगे और ये फटाफट बनने वाला हमारा ये मटर चाट है, रगड़ा चाट है, एकदम ठेला स्टाइल, बहुत बढ़िया, बिना फैट का चाट तैयार हो जाता है। इससे बढ़िया और कोई चाट हो ही नहीं सकता और बहुत यमी तैयार होता है। आप एक बार इसे बनाएं।